दो तरह की बहुत ही बढ़िया namkeen आज हम बनाकर तैयार करने वाले हैं, जिन्हें आप आराम से महीने दो महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं आज की इन डिलीशियस सी रेसिपीज़ को। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो कप बेसन लिया। आप कोई भी कटोरी कप रख सकते हैं नाप के लिए। उसी से हमें आधा कप ऑयल लेना है। वज़न में देखिए तो बेसन हमारा ढाई सौ ग्राम है और ऑयल हमने सौ एम एल लिया है। तो इसे साइड में रखते हैं और जो ऑयल है उसे हम गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटे से पैन में डाल दिया इसे और इसे उबलने के लिए रख देते हैं। जब तक ये गर्म हो रहा है तब तक हम बेसन को छान लेते हैं। तो बेसन को छानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि इसमें कोई भी गांठें गुठली वगैरह हो तो वो अलग हो जाए। इस तरीके से आप बहुत ही बढ़िया gathiya बनाकर तैयार कर सकते हैं। बेसन आपके घर में जो भी हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मोटे बेसन का इस्तेमाल मत कीजिएगा। तो इसे हम छान लेते हैं। तो इसे मैंने छान लिया है। बहुत ही बढ़िया से ये छन कर तैयार हो गया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं जाते हैं। तो यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर मैंने डाला है एक छोटा चम्मच। आप चाहें तो मिर्च को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। साथ ही में दो से तीन पिंच हींग डाली है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे बढ़िया से कलर के लिए। और जो हमने ऑयल रखा था गर्म होने के लिए वो भी अच्छे से गर्म हो गया। इसमें एक छोटा चम्मच नमक डाला है और आधा छोटा चम्मच इसमें मैंने बेकिंग सोडा डाला है, जिसे खाना सोडा कहते हैं। इससे बहुत ही बढ़िया जो हमारी ये gathiya की namkeen है बनकर तैयार होती है, बहुत ही खस्ता बनती है। ऑयल को सारे को ही अच्छे से डाल देंगे हम इसे मिक्स करने के बाद। तो यहाँ पर ये ऑयल मैंने इसमें डाल दिया और इसे पहले इसी तरीके से मिक्स कर लेंगे क्योंकि तेल अच्छे से गर्म है तो इसमें अभी हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना है, वरना हाथ आपके जल सकते हैं। पहले इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें धीरे धीरे करते हुए हम पानी डालेंगे और इसका गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। तो इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें अजवाइन डाल रही हूँ मैं, आधा छोटा चम्मच अजवाइन ले रही हूँ। इसे अच्छे तरीके से मसल कर डालना है तो इसे भी डाल लेते हैं और उसके बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। तो इसका घोल बनाने के लिए मैंने एक कप पानी लिया है, धीरे धीरे करते हुए डालेंगे। आप चाहें तो हाथों से भी इसका डो तैयार कर सकते हैं। मैं स्पून से ही तैयार कर रही हूँ। स्पून से भी बहुत ही आसानी से जो डो है वो तैयार हो जाता है। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसकी सारी गांठों को ख़त्म कर लेना है। धीरे धीरे करते हुए इसमें पानी डालते जाएंगे और इसको घोलते जाएंगे। इस तरीके से बहुत ही बढ़िया जो हमारी gathiya namkeen है बनकर तैयार होगी। ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है ये रेडी हो चुका है। इसमें धीरे धीरे करते हुए मैंने पानी डाला है, एक साथ पानी नहीं डालना है और इस तरीके का घोल तैयार करना है। बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा टाइट हमारा डो नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरीके से बिल्कुल सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार किया है। इसे हम बिना मशीन के आज बनाकर तैयार करेंगे। आपके पास मशीन हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए एक कप मैंने पानी लिया था, इसमें से भी वन फोर्थ कप पानी बच गया। इसी तरीके से धीरे धीरे करते हुए पानी डालकर इसे तैयार करना है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिंपल दूध की थैली ली है। इसका इस्तेमाल करके भी आप ये namkeen बना सकते हैं। आपके पास घी या ऑयल की मोटी वाली पॉलीथीन हो उसका इस्तेमाल करके आप बनाएंगे तो उससे भी ये बहुत ही आराम से बन जाती है। तो यहाँ पर मैंने दूध की थैली का इस्तेमाल किया है जो सभी के पास आराम से मिल जाती है।
तो यहाँ पर इसमें मैंने इस मिक्सचर को डाल लिया है। जितना एक बार में आ जाए उतना डाल लीजिएगा और जितनी मोटी पतली नमकीन आपको चाहिए गाठिया की, उतनी मोटी या पतली आप इसे कट कर लीजिएगा। तो मैंने इस तरीके से रखा है। अब बनाने के लिए चलते हैं। ऑयल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रखा है गैस पर और ऑयल को मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है। मैंने इसे अच्छे से गर्म कर लिया। उसके बाद फ्लेम को मीडियम रखेंगे। उसके बाद इस तरीके से डालते जाएंगे। बहुत ही आसानी से जो हमारी ये gathiya namkeen है बनकर तैयार हो जाती है। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये निकल रही है। कोई प्रॉब्लम नहीं होती इसे बनाने में। एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया ये gathiya namkeen बनकर तैयार होती है। आपने एक बार इसे बनाया तो बार बार इसी तरीके से इस नमकीन को घर में बनाएंगे। इसे इसी तरीके से छोड़ेंगे हम 20 से 25 सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाना है। उसके बाद इसे उलट पलट करेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन आधा मिनट हो गया है, इसे पलट लेते हैं। ये काफ़ी सॉफ्ट है इस समय पर। तो इसी तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसे चलाएंगे और इसे उलट पलट करके पका लेंगे। सभी तरफ से अच्छे से इसे पका लेना है। थोड़ी मोटी हमारी नमकीन है तो 3 से 4 मिनट इसे लग जाते हैं पकने में। मीडियम फ्लेम पर तो इसे उलट पलट कर लेते हैं। तो इस तरीके से इसे आराम से उलट पलट कर लेंगे और इसे पका लेंगे। बीच में टूट भी जाते तब भी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि इसे हमें बाद में तोड़ना ही है। तो इसी तरीके से इसे उलट पलट करते हुए हमने अच्छे से पका लिया और आप देख सकते हैं इसके झाग जो थे शुरू में वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, यानी कि जो हमारी ये gathiya की नमकीन है बनकर तैयार हो गई है। इसे निकालेंगे। बहुत ही बढ़िया जो हमारी ये gathiya की नमकीन है बनकर तैयार होती है, बहुत ही खस्ता और बिल्कुल मार्केट जैसी बनकर तैयार होती है। एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। इसे मैंने ऑयल से निकाल लिया। इस तरीके से ऑयल को झाड़ते हुए निकालेंगे और बाकी को भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो इसी तरीके से आप भी बहुत ही आराम से बिना मशीन के इस gathiya namkeen को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो सभी को इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं और उसके बाद इसे अच्छे से ठंडा होने देते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी नमकीन है काफ़ी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। ठंडी होने के बाद इसे स्टोर करना है। आप इसे आराम से एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। इसे थोड़ा सा तोड़ लिया है मैंने इस तरीके से, स्टोर करने में आसानी हो जाएगी इस तरीके से। तो यहाँ पर इसे अच्छे से तोड़ लेंगे और ये देखिए दिखाती हूँ कितनी खस्ता हमारी जो नमकीन है बनकर तैयार हुई है। खाने में ज़बरदस्त लगती है। एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया आपकी gathiya namkeen बनकर तैयार होगी। आप इस तरीके से बनाएंगे तो।
इसके लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम चनों को अच्छे से भिगो कर रख दिया था। सफ़ेद वाले चने हैं ये और इन्हें मैंने 8 से 10 घंटे के लिए भिगो लिया और पानी को अलग कर लिया। अब दूसरा पानी इसमें मैं डाल रही हूँ तो तकरीबन 2 ग्लास के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और अब इसमें नमक डाल लेते हैं। तो आधा चम्मच मैंने नमक डाला है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे प्रेशर कुकर में एक सीटी आने तक पका लेंगे। उसके बाद इसे निकाल लेंगे। सिर्फ एक सीटी ही लगानी है, ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे मैंने एक सीटी लगाकर प्रेशर निकाल कर निकाल लिया है कुकर से। ये देखिए इस तरीके से हमारे चने पके हैं, बहुत ज़्यादा गले नहीं हैं, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, इसी तरीके से होने चाहिए। पानी से अलग करेंगे और किसी थाल वगैरह में इसे फैला देंगे ताकि जो चने हैं हमारे अच्छे से ठंडे हो जाए। उसके बाद हम इन्हें बनाना शुरू करेंगे। इन्हें ठंडा ज़रूर कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसमें सभी चीज़ें मिलाइएगा। तो इसे मैंने ठंडा कर लिया है, तकरीबन आधे घंटे के लिए मैंने इसी तरीके से छोड़ दिया था इन्हें। तो ये काफ़ी अच्छे ठंडे हो चुके हैं। अब किसी बर्तन में इन्हें डाल लेंगे और उसके बाद इसमें हम बाकी की सामग्री डालेंगे। तो यहाँ पर मैं बेसन डाल रही हूँ। तो बेसन मोटा बारीक कोई भी ले सकते हैं। तीन चम्मच मैंने बेसन डाला है, साथ ही में दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला है और मसाले डाल लेते हैं। तो यहाँ पर लाल मिर्च डाली है मैंने एक छोटा चम्मच, साथ में नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और साथ में हल्दी पाउडर डाला है आधा छोटा चम्मच, और चाट मसाला भी डाल दिया आधा चम्मच इसमें मैंने बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए। थोड़ी सी पुदीना पत्ती का पाउडर था मेरे पास, वो भी डाला है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। हींग डालेंगे तीन से चार पिंच, जिससे कि इसका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। आधे नींबू का रस भी मैंने इसमें डाला है। तो इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि जो चने हैं उन पर जो हमने ये मसाले और बेसन वगैरह डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से अब धीरे धीरे करते हुए पानी डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। घोल नहीं बनाना है, इसी तरीके से हमें इसे तैयार करना है। धीरे धीरे करते हुए पानी का छिड़काव करेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस तरीके से हमने सभी चने मिक्स कर लिए हैं। अब इस पर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर हम और डाल देंगे ताकि जो चने हैं वो अलग-अलग हो जाएं। हमें अलग-अलग करने हैं सभी चने, तो हल्का हल्का सा कॉर्नफ्लोर इस तरीके से हम डालेंगे और इन्हें अलग-अलग करने की कोशिश करेंगे। तकरीबन दो चम्मच कॉर्नफ्लोर मैंने इसमें डाल दिया है और ये देखिए हमारे जो चने हैं अलग-अलग होने लगे हैं। इसी तरीके से इन्हें कढ़ाई में डालना है एक-एक करते हुए, ताकि जो चने हैं बढ़िया से क्रिस्पी हो जाएं। तो चने हमारे तैयार हैं और तेल को मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रखा था। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे अभी इस समय पर और इसमें चने डालते जाएंगे, एक एक करते हुए डालिएगा इस तरीके से अलग-अलग करते हुए। तो जितने चने आपकी कढ़ाई में एक बार में आ जाए उतने डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बैच डाल लिया है, उन्हें फ्राई कर लेते हैं। इन्हें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तकरीबन सात से आठ मिनट इन्हें लग जाते हैं फ्राई होने में। और जो हमारे चने हैं काफ़ी अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। आप देख सकते हैं इस समय पर कितने झाग हैं इसमें। और जैसे जैसे इन्हें हम फ्राई करते जाएंगे इनके जो झाग हैं वो ख़त्म होते जाएंगे और जब हमारे चने बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो इसमें बिल्कुल भी झाग नहीं दिखाई देंगे। देखिए इस तरीके से इसमें बिल्कुल भी झाग अब नहीं है, यानी कि मतलब है कि हमारे जो चने हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, बिल्कुल भी इनमें मॉइस्चर नहीं रहा है। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। इन्हें फ्राई होने में सात से आठ मिनट लग जाते हैं। लो फ्लेम पर इन्हें फ्राई करना है, तभी ये अच्छे से फ्राई होंगे, अच्छे से अंदर से क्रिस्पी होंगे। और इन्हें निकालते के साथ ही इसमें मसाला डालना है ताकि मसाला इसमें अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ पर मसाला मैं तैयार कर रही हूँ। चाट मसाला लिया है मैंने, जीरा पाउडर लिया है, लाल मिर्च, साथ ही में हींग और थोड़ा सा नमक डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो कोई भी मसाला अपने पसंद का डाल सकते हैं, सिर्फ चाट मसाला भी डाल सकते हैं या लाल मिर्च और अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। जो चने हमने फ्राई करके रखे थे उसे बाउल में डाला है और इसमें मसाला डाल लेते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। उन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी तरीके से जैसे जैसे फ्राई करते जाएंगे चनों को तभी हमें ये मसाला मिला लेना है। ज़्यादा ठंडे हो जाएंगे तब इनमें मसाला चिपकता नहीं है, तो ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से सभी चनों को तैयार करना है। यहाँ पर सभी चने हमारे तैयार हो चुके हैं। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी हमारे चने बनकर तैयार हुए हैं।
आशा करती हूँ कि आज की दोनों ही रेसिपीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। रेसिपीज़ पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो subscribe कर लीजिएगा। आप मुझे इंस्टा और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, खाते रहिए।